हाई गाईज, वेलकम तो एड़सोलूशन ओवसीज, गाईज आज का ये विडियो है, आप सभी की फेवरेट देस्टिनेशन फिन्लैंड के बारे में, और आज हम बात करेंगे लाब उनिवर्सिटी ओफ अप्लाइट साइन्सिस के बारे में, गाईज फिन्लैंड के बारे मे जैन्वरी 2024 इंटेग के लिए ओपन हो चुकी है, तो अगर आप जैन 24 इंटेग के लिए जाना चाहते हैं, तो गाईज, लाब उनिवर्सिटी ओफ अप्लाइट साइन्सिस ने अप्लिकेशन लेना स्टार्ट कर दिया है, और गाईज, लाब उनिवर्सिटी इस दिस्थ ल जाती में जहांपर आप इड्मिशन ले सकते हैं, साथी साथ सिट्वी एक्स्प्लोर कर सकते हैं, गाईज, जैन्वरी 2024 इंटेग के लिए जो अविलेबर प्रोग्राइम्स हैं, उसमें आपको बैचलर्स प्रोग्राइम्स मिल सकते हैं, जैसे कि बैचलर ऑफ बिजनेस साथ के होने चाहिए, IELTS वेवर पॉसिबल है, कोई अप्लिकेशन फीस नहीं है, बट डिपेंग्स ऑन दे युनिवर्सिटी और आपके प्रोफाइल के बेसिस पर, मेबे के युनिवर्सिटी जो है, वो एक ओनलाइन सैट का आपका टेस्ट ले, एक एंट्रिस एक्जाम क के तरफ से कंडर्ट करना पड़े, गाइस, बाचलर डिग्री 3.5 एर्स की है, और ट्यूशन फी की बात करूं, तो 8,000 यूरो पर एर तक रहन दी है, बट गाइस, जैसा के आप देख सकते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट अप्लिकेशन पीरियड, अप्लिकेशन ओलडे जाना देट निकल गई, तो आप चहा करके भी किसी भी उनिवर्सिटी में, स्पेशली लाग उनिवर्सिटी ऑफ अप्लाइट साइंसे में, अप्लाइट नहीं कर पाएंगे, तो गाइस, अप्लाइट नाउ एंड हरियर, क्योंकि जैसा कि आप लोग जानते हैं, कि फिनलैंड की उनिवर्सिटी बहुती शॉर्ट डूरीशन के लिए ओबन होती हैं, और उसके बाद फिर अप्लिकेशन लेना बंद हो जाती हैं, वैसे भी ही जैन्वर इंटेक में, बहुत सारी उनिवर्सिटी नहीं होती हैं, तो गाइस, इस इंटेक को मिस ना करते भी, अगर आपको ल लाब में, इसली आपको हम एड्मीशन दिलवाने के लिए, डॉक्युमेंटेशन, ओफर लेटर और वीजा तक की जॉर्णी में आपको पूरा असिस्टेंस दे सकें, तो गाइस, आपके कॉल का इंतजार रहेगा, और नेक्स वीडियो में हमें एक और युनिवर्सिटी के साथ आओंगी एक नए इंफरमेशन के साथ, तब तक के लिए, थांक यू सो मच.